दोस्तों स्वागत है आप सबका papa construction में। इस video में हम लोग जानेंगे Jewar Airport के बारे में। उत्तर प्रदेश में नोएडा के पास जेवर में बनने वाले एयरपोर्ट का डिजाइन अब फाइनल हो गया है। साथ ही Jewar Airport और फिल्म सिटी बनने के कारण Yamuna Expressway का एरिया इन्वेस्टर की पहली पसंद बनता जा रहा है। रिसेंटली उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने सैमसंग सहित थर्टी अलग अलग कंपनीज को जमीन अलॉट किया है Yamuna Expressway और ग्रेटर नोएडा के अलग अलग सेक्टर में। और इन कंपनीज के डीपीआर के अकॉर्डिंग अगले पाँच साल में सभी कंपनीज का यूनिट स्टार्ट हो जाएगा और इसमें दस हज़ार से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. ईस्ट दिल्ली में यमुना किनारे एक इंडस्ट्रियल एरिया है ओखला। ओखला के बाद नोएडा को डेवलप किया गया। अगर आप नोएडा का फुल फॉर्म देखें तो नोएडा का फुल फॉर्म होता है new Okhla industrial development authority. Noida के बाद ग्रेटर नोएडा को डेवलप किया गया। ग्रेटर नोएडा से ही Yamuna Expressway स्टार्ट होता है। तो Yamuna Expressway के किनारे जो एरिया डेवलप किया जा रहा है उसे हम लोग ईडा यानी कि Yamuna expressway industrial development authority के नाम से जानते हैं। Yamuna Expressway के किनारे ही Jewar Airport बन रहा है। Jewar Airport को डेवलप करने और Jewar Airport को 40 इयर्स तक ऑपरेट करने का कॉन्ट्रैक्ट स्विट्जरलैंड की फर्म ज्यूरिक एयरपोर्ट इंटरनेशनल को दिया गया है। ज्यूरिक एयरपोर्ट इंटरनेशनल ने Jewar Airport का डिजाइन फाइनल कर लिया है। काफ़ी सिंपल डिजाइन है Jewar Airport का। मेट्रो को भी एयरपोर्ट में दिखाया गया है। ये कुछ इमेजेज हैं इस एयरपोर्ट के डिजाइन से रिलेटेड। डिजाइन फाइनल होने के बाद अब इस एयरपोर्ट का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगा और दो साल में इस एयरपोर्ट का फर्स्ट फेज कंप्लीट होने की उम्मीद है। एयरपोर्ट के बाद फिल्म सिटी भी Yamuna Expressway के किनारे प्रपोज्ड है। फिल्म सिटी के बारे में मैंने इस video में डिटेल्स में बताया है। अगर आपने अभी तक इस video को नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन के लिंक से इस video को आप देख सकते हैं। ईडा यानी कि Yamuna expressway industrial development authority भी अपना हेडक्वार्टर सेक्टर 18 में ही Yamuna Expressway के किनारे बना रही है। ईडा का ये ऑफिस कॉम्प्लेक्स सेवन एकड़ एरिया में अंडर कंस्ट्रक्शन है और अगले तीन साल में ये ऑफिस बनकर तैयार हो जाएगा। तो बेहतर कनेक्टिविटी होने के कारण Yamuna Expressway के आसपास का एरिया पहले से भी काफ़ी डिमांडिंग था, लेकिन Jewar Airport और अब फिल्म सिटी बनने के कारण ये एरिया इन्वेस्टर की पहली पसंद बनता जा रहा है। ग्रेटर नोएडा के सेक्टर इकोटेक 10, 11 और 44, जबकि Yamuna Expressway के सेक्टर 32, सेक्टर 87 और सेक्टर 35 में 30 अलग अलग कंपनीज को रिसेंटली जमीन अलॉट किया गया है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। इन कंपनीज की ओर से जो डीपीआर उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को दिया गया है उस डीपीआर के अकॉर्डिंग अगले पाँच साल में इन सभी कंपनीज का यूनिट स्टार्ट हो जाएगा और इसमें दस हज़ार से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा। फ्राइडे यानी कि 11 दिसंबर 2020 को उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने करीब 5000 करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट के साथ नोएडा के फेज टू में मोबाइल और आईटी डिस्प्ले प्रोडक्ट बनाने के लिए सैमसंग को अपना यूनिट बनाने के लिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट से अप्रूवल मिल गया। सैमसंग का पहले से भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है नोएडा में।
इसके अलावे और भी कई सारी कंपनीज अपना प्लांट डेवलप कर रही है ग्रेटर नोएडा और Yamuna Expressway के अलग अलग सेक्टर्स में। तो कैसा लगा आपको आज का ये video, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए।